मंच पर विराजमान सभी महानुभाव, इस Khel Mahakumbh के समापन के समय देश के अन्य हिस्सों से पधारे हुए भारत को गौरव दिलाने वाले सभी खिलाड़ी और इस Khel Mahakumbh को सफल बनाने के लिए राज्य भर में उत्साह और उमंग के साथ जिन लोगों ने हिस्सा लिया, कुछ लोग विजय प्राप्त कर लिया, कुछ लोग भविष्य में विजय प्राप्त करेंगे, ऐसे सभी खिलाड़ी भाइयों बहनों और नागरिक बंधु भगिनी, मैं गुजरात के खेल प्रिय नागरिकों का, खिलाड़ियों का आज Swarnim जयंती के अवसर पर बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उनको बधाई देता हूं। शायद हिंदुस्तान में कभी भी इतना बड़ा खेल का उत्सव नहीं हुआ होगा। करीब तेरह लाख पचास हजार खिलाड़ियों ने इस Khel Mahakumbh में हिस्सा लिया। पचास हजार से अधिक एम्पायर के नाते मैदान की व्यवस्था के लिए पूरी देर मैदान में जुटे रहे। इन सबको अगर मैं मिला लूं तो चौदह लाख से अधिक लोगों ने इस Khel Mahakumbh के अंदर सक्रिय रूप से हिस्सा लिया। जिन जिन लोगों ने हिस्सा लिया है वे सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं। जिन जिन लोगों ने उन्हें प्रोत्साहित किया, व्यवस्थाएं दी, वे सब भी अभिनंदन के अधिकारी हैं। मैं गांव के उन सरपंचों का अभिनंदन करना चाहता हूं जिन्होंने अपने गांव में इस Khel Mahakumbh के यजमान बनकर के पूरे गांव को एक उत्सव के रूप में परिवर्तित कर दिया।
एक उत्तम यजमान के रूप में गांव के नौजवानों का हौसला बढ़ाया। मैं गुजरात के सभी 18,000 गांव के उन सरपंच का, वहां की उनकी टीम का आज अभिनंदन करना चाहता हूं। मैं गुजरात की उन सभी शैक्षणिक इकाइयों का और उसमें भी विशेष रूप से व्यायाम शिक्षक के रूप में काम करने वाले उन सभी बंधुओं का अभिनंदन करना चाहता हूं कि उन्होंने इस पूरे कार्यक्रम को अपने कंधे पर उठा लिया और बड़े उत्साह और उमंग के साथ इस कार्य को सफलतापूर्वक पार कर दिया। मैं सरकार के विभाग के हमारे मंत्री फकीर भाई को, उनकी टीम, सभी अधिकारियों को, खेल विभाग आमतौर पर सरकार में आखिरी यादी में होता है, आज नंबर एक पर लाकर के खड़ा कर दिया। मैं उन सभी अधिकारियों का भी अभिनंदन करता हूं। पूरे गुजरात ने अनुभव किया कि युवकों के साथ अगर उनको मौका दिया जाए, उन्हें अवसर दिया जाए, तो कितना बड़ा सामर्थ्य दिखा सकते हैं, ये हमने आज अनुभव किया है। खेल कूद का ये कार्यक्रम उत्तम खिलाड़ियों से प्रेरणा लें और इसलिए देश भर में जिन्होंने अभी अभी अपना नाम रोशन किया, उन सबको मैंने बुलाया ताकि उनको आप देखें, उनके आशीर्वाद लें और उनकी तरह आप भी प्रगति करें, उन्हीं में से प्रेरणा लें। इस प्रकार का हमने माहौल बनाया। नौजवानों के लिए खेल जगत की ऊंचाइयों को पार करने वाला हर खिलाड़ी हमेशा के लिए प्रेरणा के केंद्र में रहता है और राष्ट्र भी सालों तक खिलाड़ियों का गर्व करता है, गौरव करता है। भाइयों बहनों, जिस दिन इस Khel Mahakumbh का प्रारंभ हुआ था, बहुत लोगों को अंदाज नहीं था कि क्या इतने बड़े व्यापक रूप से कोई कार्यक्रम हो सकता है? अठारह हजार गांव खेल का मैदान बन सकते हैं और वहां से टीमें बन करके 1100 स्थान पर सही मायने में अच्छी स्पर्धा हो जाए और उसमें से खिलाड़ी उभर करके आए, फिर तहसील स्तर पर हो, फिर जिला स्तर पर हो, फिर सेमीफाइनल हो, फाइनल हो और आज समापन हो जाए। एक प्रकार से राज्य के लिए भी ये Khel Mahakumbh कैपेसिटी बिल्डिंग का एक अवसर बन गया। हमें अपनी क्षमता को और अधिक बढ़ाने का अवसर बन गया। और मैंने ये भी देखा कि पूरे Khel Mahakumbh में सच्चे अर्थ में खेल दिली का एहसास हुआ। और आखिरकार हमारा सपना यही था, खेले कोई भी लेकिन जीतेगा गुजरात, खिलाड़ी कोई भी होगा लेकिन जीतेगा गुजरात। ये जो भाव हमने पहुंचाने का प्रयास किया था वो सिर्फ शब्दों में नहीं लेकिन स्पिरिट में भी पहुंचा। और जब हम देखते थे एक तरफ कच्छ की बच्चियां हो, दूसरी तरफ डांग की बच्चियां हो, दोनों ने कभी मिलना भी न हुआ हो, कहां डांग कहां कच्छ, और जब कबड्डी का खेल चल रहा था और डांग की किसी बालिका को चोट लग गई तो जीतने का सपना छोड़ करके कच्छ की एक खिलाड़ी बहन एक बड़ी बहन की तरह उसकी सेवा करने के लिए पहुंच जाए, इससे बड़ी खेलदिली क्या हो सकती है। हम जानते हैं मित्रों, जब मैच होता है, स्पर्धा होती है, तब तनाव भी होता है, जीत का जुनून होता है, सामने वाले परा को पराजित करने का एक किलिंग इंस्टिंक्ट होता है। और ऐसे समय अगर एम्पायर से कोई चूक हो जाए, वो रोबोट तो है नहीं, वो इंसान है, लेकिन ऐसे समय भी कितना ही जुनून क्यों ना हो, कितनी ही तेज किलिंग इंस्टिंक्ट क्यों ना हो, लेकिन एम्पायर के शब्द को फाइनल मान करके खेल दिली का परिचय कराने वाले अनेक छोटे-छोटे बालकों को मैं आज सलाम करना चाहता हूं, उनका अभिनंदन करना चाहता हूं।
जय और पराजय जिंदगी का हिस्सा मानने के लिए खेल हमें बहुत बड़ी शिक्षा देता है। खेल से बड़ा कोई शिक्षक नहीं होता है। जिंदगी जीने की ताकत खेल देता है। और कबड्डी को तो ऐसी बड़ी मजेदार गेम है, कबड्डी ऐसी मजेदार गेम है जो पूरे हिंदू माइथोलॉजी पर बनी हुई है। हिंदू माइथोलॉजी ऐसी है जो कहती है पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं, और कबड्डी एक ऐसा खेल है कि जिसमें पुनर्जन्म का अवसर होता है। खिलाड़ी दोबारा जिंदा होता है, एक बार मरता है, बाहर बिठा दिया जाता है, फिर जिंदा होता है, फिर मैदान में आता है। खेलते खेलते तत्व ज्ञान को जीवन में कैसे लाया जाता है, इसका उदाहरण ये हमारे परंपरागत खेलों में रहा है। इस बार जब हम Khel Mahakumbh की रचना कर रहे थे, अधिक सम लोग हिस्सा ले सकें, इसलिए करीब करीब 20 खेल हमने पसंद किए थे। लेकिन बाद में मैंने देखा अनेक ऐसे बालक मिलने आए कि हमारे गुजरात में ये भी खेल है, उसकी भी स्पर्धा करा दीजिए, फलाना खेल है, उसकी भी स्पर्धा करा दीजिए। मैं उन सब खिलाड़ियों को आश्वासन देता हूं, गांव के स्तर पर वो शायद खेल नहीं होगा, तहसील में भी नहीं होगा, शायद कुछ इन्हें गिने जिलों में होगा, लेकिन भविष्य में सेमीफाइनल और फाइनल के अंदर ऐसे सभी खेलों को हम समाविष्ट करेंगे और एक भी खेल को अछूता नहीं रखा जाएगा। भाइयों बहनों, गुजरात सरकार ने अपनी पहचान बनाई है पंचामृत योजना के तहत, और उस पंचामृत योजना के तहत हम पंच शक्तियों के अधिष्ठान पर गुजरात को आगे बढ़ाने का प्रयास कर रहे हैं। उन पंच शक्तियों में एक महत्वपूर्ण शक्ति है जनशक्ति। इस Swarnim जयंती अवसर का उपयोग हमने जनशक्ति की साधना करने के लिए किया है। इस Swarnim जयंती के अवसर का उपयोग हमने जनता के भीतर जो सुसुप्त शक्तियां हैं उसको उजागर करने के लिए, अवसर जुटाने के लिए किया है। वांचे गुजरात अभियान, क्या Swarnim जयंती अवसर पर ऐसा भी कार्यक्रम हो सकता है? वर्ल्ड रिकॉर्ड हो जाए, एक साथ 50 लाख से अधिक लोग पब्लिक प्लेस पर आकर के एक घंटे तक लग पढ़ाई करें। ये शक्ति को उजागर करने का प्रयास था। और आज गुजरात भर में बालकों में नई नई किताबें पढ़ने की स्पर्धा चल पड़ी है। अधिकतम किताबें पढ़े, तेज गति से पढ़े, हर किताब का वो खुद मुखपाठ वर्णन कर सके, उसके लिए पूरे राज्य में एक माहौल बना हुआ है। क्या किसी ने सोचा था कि खेल में रुचि रखने वाले हर नौजवान को मैदान में लाने का ये अवसर बन सकता है? खिलाड़ियों को अवसर मिले। मैं देख रहा था मार्च पास्ट, क्या शानदार हमारे नौजवान है। ये नौजवान बेटे और बेटियां, कितना जुस्सा भरा है उनके अंदर। जैसे आने वाला गुजरात आज इसी राह पर तेज गति से चल रहा था, मैं अपनी आंखों से देख करके प्रसन्नता का अनुभव कर रहा था। ये सामर्थ्य का दर्शन करने का अवसर मिल रहा था। और यही युवा शक्ति है जो कल के गुजरात को बनाने वाली है। उसकी भुजाओं में भी दम चाहिए, उसके दिमाग में भी सामर्थ्य चाहिए। अगर वांचे गुजरात वो ताकत देता है तो Khel Mahakumbh भी वो ताकत देता है। ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन जाएगा कि 14 लाख लोग खेल के मैदान में हो, एक ही मकसद के साथ खेले, Swarnim जयंती का अवसर मनाए खेल के साथ। ये भी एक विश्व रिकॉर्ड बन गया है। एक के बाद एक ऐसे कार्यक्रमों को लिया जो सच्चे अर्थ में जनशक्ति की साधना के अवसर बन जाए। मैं सभी युवा मित्रों से आह्वान करता हूं कि आप अपनी शक्ति को पहचान लिया है, आपकी कमी कहां है वो आपको अंदाज आ गया है, आपकी शक्ति किस बात में है उस पर भी आपका भरोसा हो चुका है। अब दोस्तों रुकना मत, आप प्रैक्टिस जारी रखिए। कोई दिन ऐसा न हो जब आप खेल के मैदान में जाकर के इस भारत मां की मिट्टी के साथ अपने आप को मिला न लें। कोशिश ऐसी करना कि हर दिन भारत मां की मिट्टी अपने सर पे चढ़ाने का अवसर मिले। मित्रों, एक नई ऊर्जा मिलेगी आपको। आप देखिए, हर खेल को बड़ी गहराई से देखिए, अच्छे अच्छे खिलाड़ी कैसे खेलते हैं वो देखिए। आज इलेक्ट्रॉनिक के युग में यूट्यूब पे चले जाएं, वेबसाइट पे चले जाएं, आपको हर खिलाड़ी के खेल को देखने का अवसर मिल सकता है। आप खुद अपने शिक्षक बनिए। और अगली बार हम जब Khel Mahakumbh करें, और हम चाहते हैं ये Khel Mahakumbh अब इस गुजरात की धरती पर हर वर्ष होगा। अगर पहला प्रयोग इतना सफल हुआ है तो धीरे धीरे उसकी ताकत कितनी बढ़ेगी, नौजवानों को कितनी शक्ति मिलेगी, मैं अंदाज कर सकता हूं। भाइयों बहनों, आज गुजरात को 50 साल हुए, हम Swarnim जयंती का अवसर मना रहे हैं। 50 साल के अंदर खेल के कार्यक्रम के लिए खिलाड़ियों को जो कुल इनाम मिले, नगद इनाम मिले, जो 50 साल में जितने मिले उससे 100 गुना इनाम इसी एक Khel Mahakumbh में हमने दे दिए। करीब 20 करोड़ रुपया, 20 करोड़ रुपया जैसी रकम हर स्तर के खिलाड़ी विजेताओं के हाथ में नगद दे दी। मित्रों, कोई सोच नहीं सकता है, लेकिन मैं मानता हूं मित्रों, खिलाड़ी हमारे देश की धरोहर होता है, खेल हमारी प्रतिष्ठा होता है, और उसके अंदर जितना खाद डालोगे उतना ही वो वटवृक्ष बड़ा होने वाला है। और इसलिए हमने खाद डालने का काम इस खेल कूद Mahakumbh के अंदर इनाम के जरिए से किया है और तुरंत देने का काम किया। मुझे कुछ बच्चों ने चिट्ठियां लिखी हैं, अपने अनुभव लिखे हैं। वो अनुभव इतने मजेदार थे कि मैं उसको पूरा पढ़ता था ना, नहीं तो हम क्या करते हैं, दो चार लाइन प्रमुख होती है जो हमारा पीए लाइन करके दे देता है, उतना ही पढ़ते हैं। लेकिन जो बच्चों ने मुझे चिट्ठियां लिखी हैं वो इतनी उत्साहजनक और प्रेरक चिट्ठियां हैं, मैंने वो सारी चिट्ठियां पूरी पूरी पढ़ी है। और भी खेल जगत के बच्चे इस खेल के दरमियान आपके मन में कोई भाव उठा हो, आपका कोई अनुभव हुआ हो, मेरी आपसे एक मित्र का नाते प्रार्थना है, मुख्यमंत्री के नाते नहीं, मैं आपका मित्र हूं दोस्तों। आप मुझे चिट्ठी लिखिए, आपके अनुभव मुझे बताइए, मैं उसे पढ़ना चाहता हूं।
मैं आपसे संवाद करना चाहता हूं, मैं युवा पीढ़ी के साथ जुड़ना चाहता हूं। आइए मैं और आप मिलकर के खेल की दुनिया में भी गुजरात को एक ताकत दें, एक शक्ति दें मित्रों। और हिंदुस्तान को बहुत कुछ देने का जिम्मा हम पर है, तो खेल में भी हम देश को कुछ देंगे, इस विश्वास के साथ हम आगे बढ़े। भाइयों बहनों, इस Khel Mahakumbh के अंदर हमें ध्यान आया है कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट आज के युग में वैश्विक स्तर पर अगर हमें नई ऊंचाइयों को पार करना होगा तो बड़े वैज्ञानिक ढंग से ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की ओर ध्यान देना होगा। और इन सारी बातों कर सोच करके भाइयों बहनों, मेरा सपना है, आज नहीं तो कल, कभी न कभी हम गुजरात की धरती पर एक अलग स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का निर्माण करेंगे। और जिसके कारण हर क्षेत्र के श्रेष्ठ लोगों को तैयार करने के लिए ये स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी हमें काम आएगी। और आज देश में खेल कूद के अंदर बहुत आगे बढ़े हुए हमारे जो खिलाड़ी हैं, वो फैकल्टी के रूप में हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर सेवा देंगे तो गुजरात एक बड़ी शक्ति के रूप में उभर सकता है मित्रों। और इसलिए मैं चाहता हूं कि जितना जल्द हो सके हम एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का निर्माण करें, जहां भी उत्तम उत्तम शिक्षा हो, स्पोर्ट्स के क्षेत्र में हो, उसको हम लाएंगे। मैं और एक भी विचार कर रहा हूं, हम 15 अगस्त, 26 जनवरी, ये दो पर्व राज्य के अलग अलग हिस्सों में हम मनाते हैं। आने वाले दिनों में मैं सोच रहा हूं, इस बार 26 जनवरी हम सूरत में मनाने वाले हैं और आज सूरत ने बड़ा शानदार प्रदर्शन भी किया है। तो हम सूरत के अंदर जब 26 जनवरी मनाएंगे तो वहां पर हम शस्त्रास्त्रों का तो प्रदर्शन करते हैं, लाखों की संख्या में लोग शस्त्रास्त्रों का प्रदर्शन देखने के लिए आते हैं, लेकिन हम आने वाले दिनों में इसके साथ साथ खेल जगत के साथ साथ जुड़े हुए सब चीजों का प्रदर्शन भी हर जगह पर लगाएंगे।
अगर तीरंदाजी करते हैं तो वो तीरंदाजी के साधन क्या होते हैं, युवा पीढ़ी देखे। शूटिंग के लिए जाते हैं, अच्छे से अच्छे शूटिंग की स्पर्धा में कौन से साधन उपयोग में आते हैं, लोग देखें। हम उन सारी चीजों का प्रदर्शन लगा करके एक खेल का कल्चर बनाना चाहते हैं और जो इस प्रकार के उत्पादन क्षेत्र में लगे हैं उनको भी हम निमंत्रण देते हैं, आइए सूरत के हमारे इस प्रदर्शन के अंदर आप शामिल हो जाइए और प्रतिवर्ष हम इस प्रकार का प्रदर्शन का लगाएंगे ताकि नौजवान देखेंगे। कभी लोगों को अंदाज भी नहीं होता है कि जो खेल के अंदर कितनी टेक्नोलॉजी आई है, कितने उत्तम प्रकार के साधनों का विकास हुआ है। वे जब हमारी नई पीढ़ी देखेगी उनका भी हौसला अफजाई होगा। तो भाइयों बहनों, एक खेल के जगत में पूरी तरह विकास कैसे हो, उसका एक शुभारंभ आज के इस Khel Mahakumbh के समापन के साथ शुरू हो रहा है। Khel Mahakumbh का समापन होता होगा, लेकिन खेल की दुनिया की शुरुआत हो रही है। उस शुरुआत के सपने को लेकर के हम चले। फिर एक बार जो विजयी हुए हैं उनका अभिनंदन, जो कल विजयी होने का सपना देख रहे हैं उनका भी अभिनंदन, जो खेल के मैदान में खेलते थे उनका भी अभिनंदन, और जिन्होंने किनारे पर बैठ करके ताली बजा करके भी उनका हौसला अफजाई किया है उनका भी अभिनंदन। इसे प्रोत्साहित करने वाले सबका अभिनंदन। ये एक जनशक्ति का उत्सव था, एक जनशक्ति को उजागर करने का उत्सव था, एक जनशक्ति की साधना का उत्सव था। गुजरात की धरती पर खेल का ऐसा Mahakumbh भूतकाल में कभी हुआ नहीं है और भविष्य में इससे भी बड़ा होके रहेगा। इस विश्वास के साथ आप सबको बहुत बहुत बधाई, आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय जय गरवी गुजरात, जय जय Swarnim गुजरात।